अब जो पॉइंटर का एक सिंपली अगर कहीं बुक में देखो आप चाहे ऐसे तो Definition जो मिलेगा उसका जो मतलब एक सिंपल सा जो आंसर बोल सकता हूँ कि a pointer is a variable which points to another variable, या फिर a pointer is a variable which points to another memory location. तो ये जनरली सिंपली एक वेरिएबल ही होता है जो कि क्या करता है कि दूसरे वेरिएबल को या फिर किसी मेमोरी लोकेशन की तरफ पॉइंट करता है, सिंपल। तो अब क्या है कि ये जैसे अगर यहाँ पे मैं बात करूँ कि जैसे एक वेरिएबल है हमारे पास x, then second is y, इसमें वैल्यू है 50, इसमें है 40, इसका जो एड्रेस है 4000, इसका जो है 5090। और यहाँ पे एक जो पॉइंटर मैंने ले लिया पॉइंटर 1, और यहाँ पे इसका मेमोरी जो पॉइंटर है उसका भी एक एड्रेस होता है। जैसे इसका मैंने ले लिया 2000, एक दूसरा पॉइंटर है इसका नेम पॉइंटर 2 दे दिया हमने, इसका जो एड्रेस है 2096 ले लिया। तो अब सपोज कर लो कि ये जो पॉइंटर 1 है ये पॉइंट कर रहा है इसको, तो कैसे पॉइंट करेगा, सिंपली जो इसका जो एड्रेस है 4000 वो इसका कंटेंट हो जाएगा, ये जो है इसका जो कंटेंट हो जाएगा 5096। तो ये क्या कर रहा है, सिंपली क्या बता रहा है कि मेरा जो कंटेंट है, मेरा पास जो एड्रेस है वो एक्स का एड्रेस है। क्लियर। तो ये जो है एक पॉइंटर हो गया। क्या कर रहा है, ये एक डिफरेंट वेरिएबल को पॉइंट कर रहा है, या सिंपली ये बोले कि एक डिफरेंट लोकेशन, मेमोरी लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। तो अब इसके लिए क्या होता है कि सबसे पहले देखते हैं कि पॉइंटर का डिक्लेरेशन कैसे होगा। क्लियर। तो यहाँ पे declaration ऑफ अ pointer, तो डिक्लेरेशन करने के लिए क्या है, जस्ट सिंपली कुछ नहीं है। जैसे क्या होगा, एक तो हमें डेटा टाइप किस तरीके का हमें वैल्यू मतलब रखना है उस पॉइंटर में, तो ये हो गया हमारा डेटा टाइप। और यहाँ पे एक स्टार देने हैं, स्टार से ये पता चलता है कि अच्छा ये पॉइंटर है। और यहाँ पे हम क्या दे सकते हैं, pointer name semicolon, that's it. तो अब यहाँ पे जो भी डेटा टाइप का रहेगा वेरिएबल, जैसे यहाँ पे मैंने क्या किया, y है इंटीजर टाइप का और पी टी आर वन है, तो यहाँ पे मैंने क्या किया, इंटीजर टाइप का यहाँ पे क्या किया, स्टार यानी कि पॉइंटर, पॉइंटर का नेम क्या दे दिया, पी टी आर वन। तो ये क्या हो गया, एक पॉइंटर डिक्लेयर हो गया। और इसके साथ हम कंपाउंड भी कर सकते हैं, जैसे integer P T R one A B C. तो ये हम इस तरीके से भी डिक्लेयर कर सकते हैं। इसमें ये पॉइंटर हो जाएगा, बाकी वेरिएबल हो जाएंगे। इसके आगे हमने बी लगा दिया तो बी एक पॉइंटर हो गया, यहाँ पे सी लगा दिया तो ये एक पॉइंटर हो गया। तो सिंपली जो भी हमें पॉइंटर डिक्लेयर करना है किसी वेरिएबल को, तो उसके आगे हम बस एक स्टार हमें मेंशन कर देने हैं। अब क्या है कि दूसरा जो है डिफरेंट जो है वो भी इंटीजर टाइप का ही है एंड और उसका जो नेम है पी टी आर टू। तो ये तो हो गया हमारा डिक्लेरेशन। ओके, तो अब क्या है कि assigning a value to the pointer, और यहाँ वैल्यू का क्या मतलब है, एड्रेस, क्योंकि पॉइंटर है तो एड्रेस ही लेगा ना। तो अब उसके लिए क्या करते हैं, जैसे पी टी आर, तो जब पी टी आर वन है तो अब स्टार जहाँ पे हमें मतलब यूज़ करना होगा तो हमें बार बार स्टार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस वो डिक्लेरेशन के वक्त ज़रूरत पड़ती है। तो पी टी आर वन, और ये क्या है, एक पॉइंटर है, किसको पॉइंट कर रहा है, वाई को। और तो वाई का जो एड्रेस होगा, एड्रेस ऑफ वाई, तो ये हो गया हमारा असाइनिंग। फिर अगर यहाँ पे पी टी आर टू है तो एड्रेस ऑफ एक्स। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं कि जो पॉइंटर है उसमें हम किसी भी वेरिएबल का एड्रेस जो है हम स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ें देखी, तीन चीज़ें, एक कि पॉइंटर उसका Definition, और ये बुक में डिफरेंट हो सकता है, ये बस मैंने बस बताने के लिए आपको एक सिंपल सा लैंग्वेज में मतलब अपने भाषा में बोल सकता हूँ कि मैंने लिखा ऐसा, लेकिन अगर आप एग्जाम में लिखते हो तो मुझे नहीं लगता कि आंसर गलत होगा। फिर भी अगर आप बुक के Definition से जाओगे तो वो <laughs> जाहिर है वो तो हमेशा सही ही होगा। हाँ, अब यहाँ पे ये हो गया हमारा सिंपल सा कि पॉइंटर होता क्या, उसके बाद उसको डिक्लेयर कैसे करते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात आपको ये पता होनी चाहिए कि आखिर पॉइंटर इसको बोलते क्यों हैं, क्लियर, क्योंकि ये पॉइंट करता है सिंपली। उसके बाद हाँ, एक और बात ध्यान देने वाली है कि ये जो इंटीजर है, इंटीजर है तो ये सपोज कि कितना बाइट लिया, फोर बाइट लिया, एक डिफरेंट पॉइंटर लिया मैंने, और ये क्या है, एक फ्लोट है, फ्लोट में वैल्यू four zero three nine six है और फ्लोट सपोज कि एट बाइट स्टोर किया है। तो इसका जो एक पॉइंटर होगा उसका पॉइंटर क्या होगा, float star F P T R. ये सब स्टैंडर्ड नेम मतलब जनरली कन्वेंशन है, स्टैंडर्ड नहीं जो हम यूज़ करते हैं, वैसे हम कुछ भी ले सकते हैं। पी टी आर लिया और यहाँ पे एड्रेस ऑफ, यहाँ पे मैंने एफ दे दिया, एड्रेस ऑफ एफ दे दिया, तो यानी कि क्या होगा, एफ फ्लोटिंग पॉइंट का वेरिएबल है। इसका जो एड्रेस है एफ पी टी आर जो, और ये एफ पी टी आर हो गया, F P T R declare कर दिया। तो इसका जो एड्रेस है सपोज कर लो कि two zero one two double zero, तो वन टू डबल ज़ीरो इसमें स्टोर हो जाएगा। जो इनिशियल एक बात ध्यान देखो कि ये सब जितने हैं ना, ये सारा इनिशियल एड्रेस है, वो बाद में डिपेंड करता है जब वैल्यू फेच करना होता है कि कितना लेना है डेटा टाइप के अकॉर्डिंगली। तो अगर वन टू डबल ज़ीरो है तो वन टू डबल ज़ीरो। अब इसका जो पॉइंटर है इसका एड्रेस भी ले लो, सपोज कर लो कि थ्री ज़ीरो फोर ज़ीरो। तो ये जितने हैं पॉइंटर, इनका पॉइंटर का खुद का भी एक एड्रेस है, क्योंकि ये भी तो कहीं स्टोर हो रहे हैं ना। तो ये एट बाइट ले लिया। लेकिन सबसे जो इम्पोर्टेंट बात ध्यान देनी है कि ये पॉइंटर चाहे किसी भी टाइप का रहे, integer, integer, float, value eight byte, four byte, four byte, लेकिन पॉइंटर जो है इसको क्या चाहिए, सिंपली एक एड्रेस ही तो चाहिए ना। सिंपल सा अगर हम लॉजिक देखें तो इसमें क्या है कि इंटीजर है, इंटीजर है, फ्लोट है, तो इनके लिए वैल्यू डिफरेंट चाहिए, मतलब स्पेस डिफरेंट अलग अलग चाहिए। लेकिन जो पॉइंटर है, पॉइंटर क्या करता है, हाँ इससे एक और क्लियर हो जाएगा कि ये हमारा फर्स्ट वैल्यू ही जो है स्टोर करता है। इसको क्या चाहिए, बस एक इनिशियल एड्रेस चाहिए। तो जितने भी पॉइंटर होते हैं ना, उन सब का जो साइज होता है ना वो हमेशा इक्वल रहेगा, और ये जो है फोर बाइट होता है। तो इससे भी हमें पता चल जाएगा कि अच्छा, यानी कि सारे पॉइंटर का साइज सेम है। इससे भी ये एक बात तो क्लियर है कि ये जो है सबका इनिशियल जो फर्स्ट जो एड्रेस मतलब बाइट एड्रेस है वही स्टोर करता है। नहीं तो अगर मान लो कि इसके लिए पूरा करता, अगर पूरा एड्रेस करता तो इसका जो हम साइज ऑफ देखते, मतलब ये इसका जो साइज तो इसका फोर बाइट आता, इसका एट बाइट आना चाहिए था, अगर कैरेक्टर लिया तो उसका टू बाइट आना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अच्छा, अगर आप बोलो कि अच्छा इसको कैसे प्रूफ करें कि हाँ नहीं मैं जो बोल रहा हूँ वो सही है, तो सिंपली आप एक प्रोग्राम कर सकते हो। और प्रोग्राम वो देखो, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है ना तो कहीं से कोई इशू ही नहीं आना चाहिए। फिर भी अगर यहाँ पे मैं एक बस सिंपली प्रोग्राम भी लिख दे रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए। तो जैसे अभी मैंने क्या किया कि यहाँ पे एक सिंपल से प्रोग्राम ताकि हमें पता चल जाए कि जो साइज होता है उसका सबका जो पॉइंटर होता है सेम होता है। यहाँ पे अब क्या है कि मैंने एक इंटीजर ए लिया, इसमें मैंने फाइव लिया और एक इसका आई इंटीजर पीटीआर ले लिया। ओके, देन यहाँ पे एक कैरेक्टर लिया, सी लिया, इसमें वैल्यू सी मैंने स्टोर कर दिया और एक सी पीटीआर ले लिया, कैरेक्टर पॉइंटर ले लिया।
उसके बाद यहाँ पे क्या है कि मैंने एक फ्लोट ले लिया और एफ ले लिया, इसमें जो वैल्यू मैंने 40.23 कर दिया और एक फ्लोट पीटीआर ले लिया। अब यहाँ पे इसका क्या मतलब हुआ कि जैसे अगर देख चाहे वैसे का वैसे तो पता है क्योंकि विजुअलाइजेशन दिखाना क्या, क्योंकि वो ऑलरेडी मैं बता चुका, बस अभी यहाँ पे प्रोग्राम बस बता दे रहा हूँ कि इससे कैसे आप सोच मतलब प्रूफ करोगे कि हाँ प्रोग्राम जो है हमारा जो सारे पॉइंटर का साइज सेम होता है। तो ये जो सारा पॉइंटर हो गया, तो एक तो वैल्यू प्रिंट कर सकते हो, लेकिन अभी हमारा क्या है नहीं, यहाँ पे पॉइंटर हो गया एफ पी टी आर। तो अभी जो है ए, ये I P T R, I P T R, इसमें मैंने एड्रेस दे दिया किसका, ए का, और यहाँ पे सी पी टी आर में एड्रेस दे दिया सी का, और एफ पी टी आर में एड्रेस दे दिया एफ का। ओके, अब यहाँ पे मैंने क्या किया, प्रिंट एफ, एक ऑपरेटर है ये जो साइज ऑफ, इसके अंदर हम कुछ भी देते हैं ना तो उसका वो जो साइज इन बाइट्स, ध्यान रहे इन बाइट्स में देता है। तो यहाँ पे मैंने लिखा size of I P T R और यहाँ पे परसेंट डी, क्योंकि इंटीजर में हमें चाहिए तो डी, और यहाँ पे क्या कर दिया size of I P T R, और यहाँ पे मैंने एक ही लाइन में यूज़ किया। आप ऐसा कर सकते हो कि वैल्यू ले सकते हो size, size is equal to size of I P T R, और उसका जो साइज वेरिएबल है उसका फिर प्रिंट करा दो। मैंने यहाँ पे एक लाइन वो यहाँ पे मतलब सेव किया है और एक ही लाइन में ही प्रिंट कर रहा हूँ। उसी तरीके से size of I P T R, यहाँ पे मैंने size of C P T R लिख दिया और परसेंट डी, तो यहाँ पे भी size of C P T R, again यहाँ पे फ्लोट पॉइंटर। तो और यहाँ पे हाँ एक और बात है, इसको मेरे ख्याल से नहीं भी लिखो आप तो भी चलेगा। हाँ बस ये क्या होता है कि जब भी हम पॉइंटर कोई होता है उसमें अगर कोई हम वैल्यू असाइन नहीं करते तो गार्बेज एड्रेस रहता है। तो हमारा मेन मकसद क्या था ये जानना कि जो प्रोग्राम के जितने सारे मतलब वो साइज हैं उसका क्या सेम होता है। उसी तरीके से ये ध्यान रहे कि मैंने बस शॉर्ट में लिखा था, तो आप बोलोगे कि ये तो हमारा आउटपुट ही नहीं आ रहा। उसी तरीके से यहाँ पे एक और लाइन आप फ्लोट का लिखोगे और जब सबको प्रिंट करोगे ना तो सबका जो साइज है फोर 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 आएगा। तो इससे आप बोल सकते हो अच्छा नहीं प्रूफ हो गया कि जितने सारे पॉइंटर हैं, पॉइंटर चाहे किसी भी टाइप का हो, जो उसका साइज होता है सेम रहता है। और ये सेम रहना भी चाहिए, क्यों? क्योंकि वो तो सिंपली एक मेमोरी एड्रेस रहता है। तो ये हमारा डन हो गया कि पॉइंटर का क्या बोलते हैं हाँ, इंट्रोडक्शन हो गया, डिक्लेरेशन हो गया और असाइनिंग हो गया। फिर और भी कुछ देखते हैं। बस एक ना बात ध्यान रखो, मेरे ख्याल से अभी तक मैंने जितनी बताई मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कुछ भी थोड़ा सा भी इशू लगा होगा, चाहे आपको लगा होगा कि पॉइंटर, चाहे अगर किसी को फोबिया होगा कि पॉइंटर से, इवन कि मुझे था तो, लेकिन एक बार जब क्लियर हो गया तो अब मुझे नहीं लगता। तो वही है कि अभी मैं जितनी बातें ये बता रहा हूँ आपको लगेगा ही नहीं कि मैं पॉइंटर पढ़ रहा हूँ, चाहे कभी इतना डिफिकल्ट भी था। लेकिन हाँ, किसी ऐसे से आप बात कर सकते हो जी जिन्होंने पॉइंटर थोड़ी दिक्कत है, चाहे उनको नहीं आती, उन्हें लगेगा कि हाँ डिफ़िकल्ट है, लेकिन अगर उनके साथ प्रॉब्लम यही हुआ है ना कि जो इसके साथ बेसिक जो चीज़ें हैं वो उन्होंने ध्यान से नहीं दिया, क्योंकि अगर वो पहले वाली चीज़ें अगर क्लियर हैं तो पॉइंटर बहुत ईजी है। ओके, फिर देखते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट प्रोग्राम या फिर और टॉपिक जो होगा देखता हूँ।